अगर आपके पास से फर्स सेमिस्टर से लेकि एट सेमिस्टर की मार्क शीट से और आपके पास कुछ भी नहीं है तो इस केस में जॉब मिलनी बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट हो जाती है तो आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले की तो इसके दो पॉइंट्स है पहला पॉइंट्स यह है कि या तो आप अभी फोटियर में है और आपका कॉले से प्लेस्मेंट नहीं हुआ है और आपको एज एंजन क्याट शिप पर जाना है और दूसरा पॉइंट यह है कि आप अल्रेडी ग्रेजुएट हो चुके हो और आपको एजन क्याट शिप पर जाना है प्रैक्टिकली अपलाई किया था और उसका एक्स्पिरेंस मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा तो इस वीडियो के साथ बने रहे है तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों जो सबसे पहला important point है वो है CV मैंने बहुत सारे colleges की CV देखे हैं तो वो CV कुछ होता नहीं है basically वो एक 4-5 word files के page होते हैं जिसमें सिर्फ rows और columns होते हैं तो नहीं दोस्तों हमको वो CV नहीं भेजनी है अब आप already graduate हो चुके अपनी college से तो आपको एक attractive और systematic CV तयार करने में अब कहाँ पर मिलेगी attractive और systematic CV या आपको YouTube पर मिलेगी आपको internet पर मिलेगी YouTube पर आप search करें इंटरनेट पर आप search करें और इसी बहुत सारी paid sites है जो आपको एक इतना systematic CV बना के देगी जो आपके lifetime के लिए आपके साथ रहेगा और आपको job दिलाने में बहुती benefit देगा तो आपको एक systematic और एक practical और एक अच्छी CV बनानी है इसमें आपके सब कुछ डेटा अच्छी तरीके से फिल हो और दूसरी चीज यह है कि आपको किसी भी company को आपको यह CV डारेक्ली नहीं भेजना है आपको systematic application लिखना है अब उस application में सब चीज़े systematic होनी चाहिए उस application में यह मत लिख लेना कि मेरे घर पे financial problem है इसलिए मैं को job चाहिए उस application में यह लिखना है कि आप उस job के लिए right person क्यूं है आपके पास क्या skills है उस skills को आपको mention करना है उस application में और वो application आपको उस email में CV के साथ में भेज देना या तो वो application आप word file में लिख सकते है और उसको भी attach करके भेज सकते है या फिर आप वो application जो है वो directly email में type करके CV को attach करके आप भेज सकते है लेकिन दोनों ही चीज़े बहुत systematic होनी चीए उस application में आपको बहुत अच्छी तरीके से mention करना है कि आप उस job के लिए right person क्यूं है आपके पास क्या ऐसी skills है जो आपको दूसरों से अलग रखते है वो skills आपको उस application में बतानी है तब ही वो आपको job मिलेगी प्राइट कंपनी है वो है synergy maritime जिसकी complete video उमने बना रखी आप आई section पर जाके देख सकते है और जो दूसरी shipping company वो है Williamson Ship Management अब ये shipping company भी जो है अपने exam conduct करवाती है लेकिन इसका एक criteria है तब ही exam conduct करवाती है जब इसको engine cadet की requirement होती है तो इसने जो exam conduct करवाय था वो आज से दो साल पहले इसने exam conduct करवाय था for the post of engine cadet जिसमें इसने approximately 180 के आसपास engine cadet लिये थे Williamson Ship Management ने लेकिन अभी 2020 आने वाला तो chances है कि वो अभी फिर से application form निकाल सकती है तो आप उसकी site पे जाके regularly check कर सकते है और वहाँ से अपना all India level exam दे सकते है और as a engine cadet आप ship को join कर सकते है अब guys जो तीसरा सबसे important point है वो point यह है कि आपको fraud agent के चक्कर में नहीं पढ़ना है fraud agent का मतलब आप random यह आप facebook पे स्क्रॉल कर रहे है इंस्टा पे स्क्रॉल कर रहे है किसी ने बताया यह है आपने उसको पैसे दे दिया और आप इंतजार कर रहे हैं कि आप ship पर जाएंगे नहीं दोस्तों आप कहीं नहीं जाएंगे आपका पैसा चला जाएगा आप यहीं रह जाएंगे तो इसके लिए मैं आपको systematic approach बताता हूँ कि ऐसी बहुत सारी shipping reputed shipping company है जिनकी sites पर agent के contact details होते है उसमें से मैं shipping company का नाव लूद तो zodiac shipping company है और एक corporate anchor है जो की जिनके reputed agents है उन company के agents है जो की उनके contact details नीचे दिये हूँ आप उनसे contact करके as a engine के रहे ship पर जा सकते है बहुत ही reputed companies है ये दोनों ही उनके reputed agents है जो आपका पैसा नहीं खाएंगे और आपको बिल्कुल सही दरीके से आपको ship पर भेजेंगे अब guys जो number fourth point पर वो है कि आपको additional courses करने होंगे हाला कि अभी आप घर पर बैठे तो आप online भी courses कर सकते है तो आसी बहुत साई sites है Udemy हो गई, course रिया हो गया और पी आसी number of sites है जहां पर especially जहां सुनना mechanical engineering के अंडर में बहुत सारे सब्जेक्ट से जो की marine engineering के related है और आप वो courses कर सकते हैं मैंने खुद ने वो courses किये जैसे की mechanical engineering के अंदर आपको courses मिल जाएंगे IC engines, number 2 मिल जाएं gas turbines, centrifugal pumps इन पर different different video से assessment है और उसके बाद में आपको certificate मिल रहा है और कितना time 10-15 दिन में आपको certificate मिल जाएगा e-certificate मिलेगा आपको certificate को download कर सकते हैं या तो दोस्तों ये courses बिलकुल free है या फिर बहुत ही जादा reasonable price है मैंने दो courses किये दे जिनका price approximately 600 के आसपास था और मेरेकों उनकी certificate भी मिल चुके तो आपको कुछ additional courses करना होंगे ताकि वो आपको दूसरों से अलग रखे और दोस्तों ये pandemic खतम हो जाए तो उसके बाद में अगर possible हो तो आप किसी mechanical workshop में जाएए किसी electrical workshop में जाएए वहाँ जाके on hand up experience करिए चीजों को और वहाँ से certificate obtain करिए अगर certificate obtain नहीं भी होता है तो आपके पास बोलने के लिए है आप उसमें add कर सकते कि आपने यहाँ पर काम किया कोई अगर आपसे cross question करता है इंटर्वर तो आप बता सकते उस case में क्योंकि आपको बिना additional skill लिए आप job धुनने जाएंगे तो आप बूल जाना आपको job नहीं मिलने वाली अगर आपके पास से first semester लेकि 8 semester की mark sheets और आपके पास कुछ भी नहीं है तो इस case में job मिलनी बहुत ही जादा difficult हो जाती है तो दोस्तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था आप ये point follow करिए आपको बिलकुल दिक्कत नहीं आएगी आपके chances बहुत जादा बढ़ जाएंगे इंजन के रिट की पोस्ट के लिए आपको बिलकुल difficulty नहीं आने वाली है ये points अगर आपने follow कर दी एक बार follow करके आप देखिए आपको बिलकुल job मिलेगी मैं आपको assurity देला तो आपको job मिलेगी अब दोस्तों मैं आपके साथ शेयर कर रहो एक practical experience जो मेरे ही एक batchmate मेरे ही best friend के साथ में हुआ वह practical experience यह है कि हम लोग का college खतम हो चुका था और उसके बाद में उसका college से placement नहीं हुआ था तो उसने different different companies में इसी प्रकार से cv और application उसने डालना सुरू कर दिया था लेकिन बहुती beautiful cv था बहुती अच्छा application था उसका तो वो हर company में 15 दिन बाद वो cv देता रहता था तो अब दोस्तों हुआ यूँ कि college के 4-5 महिने बाद उसको M.O.L. M.C.O.S.K. Lines यह एक ऐसी बड़ी shipping company है जो कभी भी बाहर से cadets को recruit नहीं करती है लेकिन हाला कि इसने cv डाल रखा था इसके पास additional skills थी क्योंकि इसने college के बाद mechanical workshop और electrical workshop में इसने कान किया था उसके भी उसके पास certificate थे वो सब उसने add कर दिये थे अपनी cv में तो उसके बा अचा और उसके ML में तीन interviews हुए जी दोस्तों तीन interviews हुए हाला कि ML तीन interviews for the rank of cadet कभी भी नहीं कंड़क करवाती है तीन interviews तो तीन interviews हुए उसके बाद में वो बंदा भी sailing कर रहा है वो बंदा भी ship पर है तो जी दोस्तों उसको मित्सियो इसके lines में placement वर्स बंदे का वो भी बाहर से और कारण सीव यही था उसने बहुत hard work किया उसने बाहर जाके mechanical workshop, electrical workshop से certificate और obtain किये उसने online courses किये, communication skills का उसने online courses किया, English speaking का उसने online courses किया और soft skills का भी था उसके पात certificate तो इन सब के basis बे उसका CV बहुत जादा strong बन चुका था, बहुत जादा attractive था, तो इसको बाहर से मि shipping company में उसको job मिली है, और वो भी selling कर रहा है, तो दोस्तो आप भी points follow करें, बिल्कुल आपको job मिलेगी बाहर से, दोस्तो आज की वीडियो में सिप इतना ही, और ऐसी बहुत सारी interesting videos के साथ में, मैं आता रहूँगा, तब तक के लिए आपको अगर यह वीडियो अच्छा ल और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना और पहले एक उनको तबाना मत बूलना ताकि कोई भी हम नेक्स्ट वीडियो अपडेट करते हैं, तो आपको notification पहले ही मिल जाएगी, तब तक के लिए दोस्तो बाए